गर्मा गर्म मज़ेदार बहुत ही टेस्टी, बाहर से एकदम क्रिस्पी कुरकुरे, अंदर से एकदम सॉफ्ट chawal ke aate से बना ये नाश्ता। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ chawal ke aate से बना नाश्ता, जिसे आप ब्रेकफास्ट में या फिर शाम की चाय के साथ खा सकते हैं। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है। आप इसे ट्राई कीजिएगा, आपको भी ये नाश्ता ज़रूर पसंद आएगा। Hello दोस्तों, स्वागत है आपका indian food tutorial में। तो दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बेल आइकन के साथ, और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम गरम कढ़ाई में डालेंगे 4 छोटा चम्मच तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने दीजिए और जैसे ही तेल गर्म हो जाता है हम इसमें 1 छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा को क्रैकल होने दीजिए। जीरा अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। 1 छोटा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक डालेंगे। इन्हें मीडियम फ्लेम पर 30 सेकंड के लिए भूनेंगे। अदरक और हरी मिर्च अच्छे से भुन गए हैं तो अब हम इसमें एक बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे। प्याज को मीडियम फ्लेम पर तब तक भूनेंगे जब तक कि प्याज ट्रांसपेरेंट ना दिखने लगे और प्याज का हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो गया है और ये ट्रांसपेरेंट दिखने लगी है। अब हम इसमें एक मीडियम साइज की ग्रेट की हुई गाजर डालेंगे। ये देखिए, गाजर को इस तरह से बारीक ग्रेट कर लेना है। मैंने इस वाले बारीक ग्रेटर से गाजर को ग्रेट किया है। तो गाजर को मैं प्याज के साथ डाल देती हूँ और गाजर को भी 1 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। आप अपनी पसंद से इसमें और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं, जैसे पत्ता गोभी डाल सकते हैं, शिमला मिर्च डाल सकते हैं। बस ध्यान इस बात का रखना है कि जो भी सब्जियां आप इसमें डालें एकदम बारीक कटी हुई होनी चाहिए। अब हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ करी पत्ता डालेंगे। 10 सेकेंड के लिए करी पत्ता को भून लेंगे। तो हमने गाजर, प्याज और करी पत्ता को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो मैं यहाँ पर 1.5 कप पानी डाल रही हूँ। आप किसी भी बाउल या गिलास से मेजरमेंट कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिला देंगे। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। 1 छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे। 1 छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। इसमें अच्छा सा टेस्ट लाने के लिए हम इसमें 2 छोटा चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे। इसे अच्छे से मिला देंगे। अगर आपके पास सफ़ेद तिल नहीं है तो आप तिल को स्किप कर सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अब हम पानी में अच्छा सा उबाल आने तक वेट करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि पानी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें चावल का आटा डालेंगे। तो जिस कप से हमने इसमें पानी डाला था उसी कप से मैं यहाँ पर 1 कप चावल का आटा डाल रही हूँ। आटा को इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके डालते जाइए और इसे तुरंत मिक्स करते जाइए।
इसे तुरंत मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे। और यहाँ पर गैस की फ्लेम को लो रखिएगा। जैसे जैसे आप इसे मिक्स करते जाएंगे तो थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि ये इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि आटे ने सारे पानी को एब्जॉर्ब कर लिया है और ये आटा डो के फॉर्म में आ गया है। अब हम आटे को मीडियम फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए भूनेंगे ताकि आटे का कच्चापन निकल जाए। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि डो ने पैन छोड़ दिया है और ये बहुत अच्छे से भुन गया है। और इसका आप कलर देख रहे हैं कितना बढ़िया लग रहा है। ये देखिए, ये पैन में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। तो हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और डो को एक थाली में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब डो को इस तरह से थाली पर फैला देंगे ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए। इसे हमें पूरी तरीके से ठंडा नहीं करना है, बस ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए इतना ही ठंडा करना है। तो ये डो हल्का सा ठंडा हो गया है। इसे अब हम हाथों से मैश कर सकते हैं, इतना ठंडा हो गया है। इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को इस तरह से क्रश करके डालेंगे। कसूरी मेथी से इसमें बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। साथ ही थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। आधा छोटा चम्मच डालेंगे गरम मसाला। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप बेसन। आप चाहें तो बेसन की जगह इसमें एक उबला हुआ और ग्रेट किया हुआ आलू डाल सकते हैं। अब हम इसे करेंगे अच्छे से मिक्स। बेसन डालने से क्या होगा कि जब हम इन्हें फ्राई करेंगे तो ये फटेंगे नहीं और ये ज़्यादा तेल भी नहीं पिएंगे। तो ये देखिए, हमने इसे आटे की तरह गूँथ लिया है। अब हम तेल से हाथों को ग्रीस करेंगे ताकि ये हाथों में चिपके नहीं। थोड़ा सा डोलेंगे और हाथों से इसे इस तरह से मसलेंगे। इसके बाद इसे इस तरह से फ्लैट करेंगे ओवल शेप में। इसमें हम फॉर्क की हेल्प से डिज़ाइन बनाएंगे। तो पहले हम फॉर्क के पीछे थोड़ा सा तेल लगा देंगे ताकि ये चिपके नहीं। इसके बाद फॉर्क को इस तरह से इसके ऊपर रखकर प्रेस करेंगे और हल्के हाथों से फॉर्क को निकालेंगे। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कि ये डिज़ाइन कितनी बढ़िया लग रही है। आप अपनी पसंद से इसमें कोई भी शेप और डिज़ाइन दे सकते हैं। इसी तरह से सारे डो की डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेंगे। मैं आपको एक डिज़ाइन और बनाकर बताती हूँ। तो पहले इसे इस तरह से चपटा करेंगे और फॉर्क की हेल्प से इसे हल्का सा प्रेस करेंगे और फॉर्क को आराम से निकाल देंगे। ये देखिए, इसी तरीके से सारे डो की डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेना है। तो मैंने इस तरह से सारे पीस बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो इसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल डालकर गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल मीडियम गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें ये 1 बाई 1 पीस डाल देंगे। इन्हें फ्राई करने के लिए तेल अच्छा मीडियम गर्म होना चाहिए और यहाँ पर गैस की फ्लेम को भी मीडियम रखिएगा।
ये जैसे ही एक साइड से हल्के से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इन्हें पलट दीजिएगा। इन्हें लो फ्लेम पर मत फ्राई कीजिएगा, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा तेल पिएंगे। मीडियम फ्लेम पर इन्हें उलट पुलट करते हुए हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। इन्हें फ्राई करने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, बस 4 से 5 मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इनमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है और ये बहुत अच्छे से अंदर तक सिक गए हैं। अब हम इन्हें तेल से निकाल लेते हैं। मैं इन्हें टिश्यू पेपर पर निकाल लेती हूँ ताकि इनमें जो भी एक्सेस तेल होगा वो टिश्यू पेपर पर निकल जाएगा। और इसी तरीके से बाकी के बचे हुए पीस भी फ्राई कर लेंगे। बस यहाँ पर ध्यान इस बात का रखना है कि इन्हें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। तो ये हमारा सेकंड बैच भी फ्राई हो गया है। इन्हें भी मैं टिश्यू पेपर पर निकाल लेती हूँ। ये बहुत टेस्टी और क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिए, आपने आवाज़ सुनी, ये कितने क्रिस्पी हैं और ये अंदर तक बहुत अच्छे से सिक गए हैं, आप देख सकते हैं। आप इन्हें ब्रेकफास्ट में खाइए या फिर शाम की चाय के साथ खाइए, ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो दोस्तों, आप चावल के आटे से बनी हुई ये snacks recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.